कि दोस्तों तो आज हम देखेंगे कौन सी कंपनी डिविडेंट देने जा रही है तो इसके लिए हम एन्सी की वेबसाइट पर जाएंगे एन्सी इंडिया टाइप करेंगे तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट हमारे सामने खुल जाएगी हम पुराने वाली वेबसाइट पर जाएंगे यहां पर डिविडेंट सेर्च करने के लिए हमें कॉर्पोरेट्स पर जाना होगा और कॉर्पोरेट एक्शन सेलेक्ट करना पड़ेगा कॉर्पोरेट एक्शन में हम डिविडेंट को सर्च करेंगे तो हमारे सामने दो कंपनीज के नाम आगे एक एंजल वन एंड हैवल्स इंडिया लिमिटेड जो डिविडेंट देने जा रही हैं जिनकी एक्स डेट है 24 जनवरी और 25 जनवरी तो चलिए इन कंपनीज को हम देखते हैं हैवल्स इंडिया लिमिटेड अ करेंट प्राइज है 1,154 डिविदेंट रेट 0.65 रोसी 27.6 तो मोटर होलिंग 59 परसंटेज काफी अच्छी कंपनी है सेल्स क्रोथ लगतार बढ़ रही है प्रोफिट ग्रोथ भी CAGR भी हर साल बढ़ता हुआ तो कॉर्पोरेट एक्षन में हम देखेंगे डिविदेंट त्री रुपीज का डिविदेंट देने जा रही है और एक्ष डेट है जनवरी 25 अग्षाइब सेकेंड कंपनी है एंजल वन तो इसके बार में जानते हैं 1296 का करेंट प्राइज है डिविदेंट टो परसेंट है काफी अच्छी कंपनी है ग्रोथ कंपनी है इसके बारे में सेल्स क्रोथ लगातार बढ़ती हुई 39 परसेंटेज त्री एर्स 43 परसेंट करन्ट 39 परसेंटेज प्रॉफिट ग्रोथ भी लगातार बढ़ती हुई काफी ग्रोथ औरिंटेड कंपनी है को और पर एक्षिन में देखेंगे हम 9.60 रुपिस का डिविडेंट दे रही है जैनुरी 24 इसकी एक स्टेट है तो यह दोनों कंपनीज डिविडेंट देने जा रही है आप समझ गये होंगे कौन सी कंपनीज 22 करनी है हमें